नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा यूएस और चाइना के बीच में Taiwan को लेकर चल रही टेंशंस के बारे में। Taiwan को लेकर China इतना सेंसिटिव क्यों है, इतनी परेशानी क्यों है उन्हें कि यूनाइटेड स्टेट्स की स्पीकर Nancy Pelosi के केवल Taiwan कुछ घंटों के लिए पहुंचने पर इन्होंने युद्ध की चेतावनी दे दी है। इनफैक्ट Taiwan स्ट्रेट्स को ऑलमोस्ट ब्लॉकेड कर दिया गया है, ट्रेड रोकने की धमकी दी जा चुकी है, ट्रेड रोका जा चुका है Taiwan के साथ China के द्वारा, और साथ ही साथ लाइव फायर ड्रिल्स हो रही हैं। तो ये Taiwan है और इसके चारों तरफ China अभी नेवल ड्रिल्स कर रहा है जिसमें हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा है, लाइव फायर का इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी कि ब्लैंक्स शूट नहीं किए जा रहे हैं। अगर इन ड्रिल्स के बीच में कोई बोट या नाविक आ जाएगा तो उसकी डेथ हो जाएगी। तो ये ड्रिल्स अभी करी जा रही हैं। Taiwan स्ट्रेट्स और उसके आसपास स्थिति काफी चिंताजनक हो रखी है। तो Taiwan को डराने की कोशिश तो करी ही जा रही है, उसके साथ साथ China ने आज शाम 5 अगस्त को यह भी घोषणा करी कि हम यूएस के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को कम करेंगे, कई मुद्दों पर जो दोनों के बीच में सहमति है उसको पीछे लिया जाएगा। इस पूरे क्राइसिस की शुरुआत होती है Nancy Pelosi के Taiwan visit से। Nancy Pelosi कौन है? ये एक सीनियर अमेरिकन पॉलिटिशियन है, काफी दशकों से ये पॉलिटिक्स में है। यहां पर आप उनका जॉन एफ कैनेडी के साथ एक फोटोग्राफ देख सकते हैं जो, जो 1960s का है। डेमोक्रेटिक पार्टी जो इस वक्त यूएस में पावर में है, प्रेसिडेंट जो बाइडेन भी डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं, उसकी ये काफी सीनियर सदस्य हैं और इतनी ज्यादा सीनियरिटी है कि इस वक्त वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की स्पीकर चुनी गई हैं। तो स्पीकर का पद जनरली सीनियर सेनेटर्स को या मेंबर्स को दिया जाता है। तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स अमेरिका की कांग्रेस का वो सदन है जहां पर नेता चुनकर भेजे जाते हैं। आप कह सकते हैं कि ये हमारे लोकसभा के बराबर है। तो जैसे भारत की लोकसभा में स्पीकर होता है, वैसे ही यूएस की कांग्रेस में या हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में टू बी स्पेसिफिक एक स्पीकर होता है। कांग्रेस के दो सदन होते हैं, निचला सदन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, ऊपर वाला सदन होता है सेनेट। अमेरिका की पॉलिटिक्स में यह पद इतना सीनियर है कि मान लीजिए कभी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों अपने पद पर नहीं है, लेट से कि कोई टेररिस्ट अटैक होता है और दोनों की एक साथ मृत्यु हो जाती है, तो ऐसे में स्पीकर के हाथ में देश की सत्ता चली जाएगी टेम्परेरीली ऑफ कोर्स, लेकिन स्पीकर का पद इतना इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं Taiwan के मुद्दे पर। तो जो नहीं जानते कि Taiwan कहां पर है, ये मैप देख लो। This is China, this is Japan, ये है Taiwan, उसका कैपिटल ताइपे, और यहां नीचे साउथ चाइना सी आता है, और ये समुद्र जो इस वक्त हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, this is the Taiwan Straits और the straits of Taiwan. तो China के मेन लैंड से कुछ ही दूरी पर स्थित ये एक द्वीप है, एक आइलैंड है, बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, एक भारत के किसी एक एवरेज स्टेट के जितना बड़ा इसका एरिया होगा, और ये एक अपने आप में ऑटोनॉमस एंटिटी है। कैसे ऑटोनॉमस क्यों है, किस तरह से हुआ, ये जानने के लिए आप मेरा ये वीडियो प्लीज देखिए, इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसमें मैंने डिटेल हिस्ट्री डिस्कस करी है कि Taiwan और China दो अलग-अलग देश के रूप में कैसे एग्जिस्ट कर रहे हैं। China कहता है कि दो देश नहीं है, Taiwan भी कहता है दो देश नहीं है, लेकिन टेक्निकली ऑन ग्राउंड दोनों दो देश के रूप में एग्जिस्ट कर रहे हैं।
अब बात यह है, शॉर्ट में आपको बता रहा हूं, Taiwan की सरकार कहती है कि पूरा China हमारा है, China की सरकार कहती है, बीजिंग वाली सरकार, कि ये Taiwan हमारा है, ये सत्तर साल पहले थोड़ा अलग रह गया रेवोल्यूशन के समय, तो इसको हम आज नहीं तो कल अपने देश के साथ जोड़ लेंगे। और यहाँ ताइपे की सरकार कहती है कि एक्चुअली बीजिंग में जो कम्युनिस्ट हैं वो गलत तरीके से देश पर कब्जा करके बैठ गए हैं, ये पूरा China हमारा है। तो दोनों कहते हैं China एक ही है लेकिन हमारा वाला China सही है। अब सवाल ये उठता है कि दुनिया कौन से China को रिकॉग्नाइज करती है? तो देखिए, दुनिया के ज्यादातर देश उस बड़े वाले China को, जिसको हम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China कहते हैं, उसे रिकॉग्नाइज करते हैं। अब आगे बढ़े उससे पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं ताकि आपको लेक्चर्स के पीडीएफ मिल जाएं। तो पहले यानी कि 1949 से लेकर 1979 तक अमेरिका के Taiwan के साथ बहुत अच्छे संबंध थे, लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि जब PRC, People's Republic of China, तेजी से तरक्की करता है तो उसके बाद 1970s में China और यूएस के संबंध काफी अच्छे हुए। 1979 में इनके बीच में एक डिप्लोमेटिक रिलेशंस का प्रॉपर ऑफिशियल समझौता होता है और उसके बाद से अमेरिका Taiwan की रिकग्निशन ऑन पेपर हटा देता है। तीस साल से जिसके साथ दोस्ती थी Taiwan के साथ, उसको यूएस कहता है कि आज से हम आपको रिकॉग्नाइज नहीं करते, आप हमारे लिए China नहीं है, हमारे लिए वो जो बड़ा वाला China है पीआरसी, जो माओ जेडोंग ने स्थापित किया था, उस China को हम आज से असली China मानेंगे। और Taiwan का क्या स्टेटस है इसको लेकर यूएस गवर्नमेंट स्ट्रेटेजिक एम्बिग्यूइटी बनाकर रखती है। इसका मतलब है कि ना इधर की बात करते हैं ना उधर की बात करते हैं, एम्बिग्यूअस सी बात करी जाती है। हालांकि अमेरिका साफ कहता है कि हम तब तक पीआरसी को सपोर्ट करेंगे जब तक ये पीआरसी Taiwan के ऊपर हमला करके उसे छीनने की कोशिश ना करे बाय फोर्स। अगर आपको Taiwan को जोड़ना है अपने साथ तो चुनाव करवा लो, डेमोक्रेसी बातचीत के साथ जोड़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर Taiwan पे हमला करोगे तो फिर हम आपके साथ नहीं है। तो 1979 में जब यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट थे जिमी कार्टर, उन्होंने ये आश्वासन दिया था, ये वो लिखित समझौता है जो इन दोनों देशों के बीच में हुआ था, साफ लिखा हुआ है यहाँ, United States recognises the government of People's Republic of China, यानी कि पीआरसी, बड़ा वाला China देश, ना कि Taiwan, जिसको कहा जाता है Republic of China, that is ROC. तो रिपब्लिक ऑफ China को अब ये सपोर्ट नहीं करते। इस लाइन को आप पढ़िए, government of US acknowledges the Chinese position that there is but one China and Taiwan is part of China. तो यूएस ने भी ये मान लिया 1979 में कि Taiwan China का ही हिस्सा है। Taiwan इस बात से नाराज हुआ था, काफी सालों तक नाराज रहा था कि आप 30 साल की हमारी दोस्ती को ऐसे कैसे ताक पे रख सकते हैं। बट अल्टीमेटली Taiwan को आश्वासन दे दिया गया यूएस के पॉलिटिशियंस के द्वारा कि आप चिंता मत करो, ऑन पेपर आपको रिकॉग्नाइज नहीं कर रखा है हमने, लेकिन आपको हम हमेशा सपोर्ट करते रहेंगे। और यूएस की यही पॉलिसी उनके विदेश मंत्रालय की जो वेबसाइट है उस पर भी ऑफिशियली देखने को मिलती है। तो यूएस रिलेशंस विद Taiwan पर वहां पर काफी डिटेल में उनके सारी संधियों के जिक्र किए हुए हैं, उनको आप चाहें तो पढ़ सकते हो, वैसे कोई जरूरत नहीं है पढ़ने की। इंपॉर्टेंट बात यह है कि वेबसाइट में कुछ ही हफ्तों पहले बदलाव हुआ है। तो आज से कुछ हफ्ते पहले तक वेबसाइट कुछ इस प्रकार से पढ़ी जा रही थी, US recognised PRC government as the sole legal government of China, acknowledging Chinese position that there is but one China and Taiwan is part of China. दूसरी line, United States does not support Taiwan independence, तो Taiwan को आजाद करने का समर्थन हम नहीं करते हैं। ये दोनों लाइनें कुछ महीने पहले इस वेबसाइट से, यूएस की ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट से हटा दी गई हैं। और ये जब लाइंस हटाई गई, इससे China काफी नाराज हुआ था। China से मेरा मतलब है पीआरसी काफी नाराज हुआ था। तो अब ये वेबसाइट जो है इस पर कहीं पर भी नहीं लिखा है कि हम Taiwan की इंडिपेंडेंस को सपोर्ट नहीं करते। और ये दो लाइन को हटाया जाना China और यूएस के रिलेशंस के बीच में एक छोटा सा डिप्लोमेटिक इशू स्टार्ट कर देता है। This was back in May, आज से लगभग दो महीने पहले की बात है, दो ढाई महीने पहले तो चल रहा था इशू तब से, लेकिन इतनी ज्यादा डिप्लोमेटिक टेंशंस नहीं थी जितनी अभी है। तब केवल स्टेटमेंट तक बात पहुंची हुई थी कि हाँ, इन्होंने स्टेटमेंट जारी कर दिया, दूसरी तरफ यूएस ने स्टेटमेंट जारी कर दिया। और एक तरफ यह भी चल रहा है कि Taiwan को हथियार बेचने की कोशिश करी जा रही है यूएस के द्वारा, और Taiwan कह रहा है हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम एंटी सबमरीन हेलीकॉप्टर्स को खरीद लें। लेकिन यूएस कह रहा है कि आप चिंता मत करो Taiwan, हमें पता है आपके पास पैसे नहीं है तो कम पैसे लेंगे आपसे, एक नया प्रोग्राम चालू करते हैं। एक्चुअली नया नहीं है, पुराना प्रोग्राम है, बीच में बंद हो गया था, वर्ल्ड वॉर टू में चलता था, अब वापस स्टार्ट किया है लेंड लीज प्रोग्राम, यानी कि आप हथियार किराए पर ले सकते हो, you can lend और you can lease, किराए पर ले लीजिए आप हथियारों को, सबमरीन वॉरफेयर से लड़ने वाली बड़ी बड़ी टेक्निक्स वाली हेलीकॉप्टर्स को, इनको आप किराए पर लीजिए और आराम से आप इनको इस्तेमाल कीजिए, हमें बस किराए का पैसा दे देना। यूएस ये काम कई देशों के साथ करता है। इनफैक्ट यूएस के सेनेटर्स अक्सर, यूएस के रिप्रेजेंटेटिव्स, पॉलिटिशियंस अक्सर ये काम करते हैं कि Taiwan को प्रेशराइज किया जाता है या अपने कई मित्र राष्ट्रों को प्रेशराइज करते हैं कि आप हमसे हथियार खरीदो। ये काम इन्होंने यूक्रेन के साथ भी किया है। पिछले छह महीने से लगातार यूक्रेन को हथियार बेचने का काम जारी है और ये लेंड लीज बिल से यूक्रेन को भी सहायता पहुंचाई जा रही है। कौन सी सहायता? हथियारों की सहायता। अब आते हैं Nancy Pelosi की पॉलिटिक्स पर। तो Nancy Pelosi वैसे तो जो बाइडन की बहुत ही करीबी साथी हैं, पुराने डेमोक्रेटिक पार्टी के दोनों नेता हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये China को लेकर कुछ ज्यादा ही क्रिटिकल हैं। राष्ट्रपति बनने के बाद जो बाइडन China का क्रिटिसिज्म थोड़ा सा कम कर देते हैं, पहले वो भी बहुत किया करते थे लेकिन अब इन्होंने थोड़ा कम कर दिया है। दूसरी ओर Nancy Pelosi China को लेकर आज भी बहुत ज्यादा क्रिटिकल हैं और दो साल से वो कह रही हैं कि मैं Taiwan जाऊंगी, लेकिन कोविड के कारण वो उनका टूर पोस्टपोन हो रहा है। फाइनली जुलाई के महीने में इन्होंने कहा, इनके ऑफिस ने कहा कि स्पीकर जाएंगी चार देशों की यात्रा पर, दक्षिण पूर्व एशिया के देश हैं सिंगापुर, मलेशिया, जापान और साउथ कोरिया। Taiwan का इसमें कहीं जिक्र नहीं किया गया था ऑफिशियली, लेकिन अनऑफिशियल चैनल से सभी जगह न्यूज में, मीडिया में रिपोर्ट आ गई थी कि इन चार देशों के अलावा पांचवा देश होगा Taiwan, और Nancy Pelosi Taiwan भी जाएंगी। China को जैसे ही ये खबर मिलती है, रूमर्स आने शुरू हो गए थे इसके दो हफ्ते पहले ही, China ने धमकी दे दी कि अगर Nancy Pelosi Taiwan में आती हैं तो इसका मतलब यह समझा जाएगा कि अमेरिका की सरकार Taiwan को एक अलग देश मानती है, जबकि ऑन पेपर आप 79 हमें कह चुके हैं, हमसे वादा कर चुके हैं कि हम तो केवल एक चाइना में मानते हैं, बीजिंग की सरकार को मानते हैं, Taiwan की सरकार को हम नहीं मानते। तो आप क्या 1979 का जो ये एग्रीमेंट है आप इसके खिलाफ जाएंगे और हम इससे काफी नाराज होंगे and there will be forceful measures. China ने अनऑफिशियली धमका दिया था यूएस को तभी से कि ये फोर्सफुल मेजर्स रहेंगे। यूएस ने इस धमकी को काफी सीरियसली लिया और अगले ही हफ्ते अपने शिप्स को यहां पर डिप्लॉय कर दिया गया था Taiwan के निकट में। यूएसएस रोनाल्ड रीगन इनका जहाज है, सप्लाई शिप्स, फाइटर जेट्स, तो इनकी नेवी के कई जहाजों को यहां पर डिप्लॉय किया गया ताकि अगर पेलोसी की विजिट के दौरान कोई परेशानी आती है तो उसे सॉल्व किया जाए। 1 अगस्त को Nancy Pelosi पहले तो पहुंचती हैं दक्षिण पूर्व एशिया में और 2 अगस्त की रात को ये Taiwan पहुंच जाती हैं। पहुंचने से पहले इन्होंने ऑफिशियली इन्फॉर्म नहीं किया था कि ये Taiwan जा रही हैं। जब Taiwan में लैंड होती हैं तब वहां से फोटोज आते हैं और दुनिया को पता चलता है कि Nancy Pelosi जो कह रही थी या फिर अनऑफिशियल मीडिया चैनल्स के माध्यम से जो कहा जा रहा था वो सचमुच हो चुका है। Nancy Pelosi has visited Taiwan. अब ये विजिट इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले 25 सालों से कोई सीनियर यूएस पॉलिटिशियन Taiwan की धरती पर नहीं गया है। 97 में आखिरी बार इनके हाउस के स्पीकर वहां पर पहुंचे थे, तो 25 साल हो चुके हैं उस बात को, और 1960 के बाद से कोई अमेरिकी राष्ट्रपति Taiwan नहीं गया है। 1960, it has been more than 62 years, और खास करके 79 के बाद से तो बिल्कुल सवाल ही नहीं उठता कि यूएस का प्रेसिडेंट कभी Taiwan जाएगा, it is just not possible. तो ये सेकंड टीयर के जो नेता होते हैं, मतलब राष्ट्रपति से जस्ट नीचे जो नेता होते हैं, उनको भेजकर Taiwan को सपोर्ट दिखाना चाहते हैं। तो Nancy Pelosi की फ्लाइट जैसे ही ताइपे पहुंचती है और China उसी के साथ काफी आक्रामक हो जाता है। कुछ ही घंटों बाद उन्होंने अनाउंस किया कि हम Taiwan के चारों तरफ क्या करने वाले हैं, मिलिट्री एक्सरसाइजेस। लेकिन इस मिलिट्री एक्सरसाइज की खास बात यह थी कि China ने कहा कि ये लाइव फायर ड्रिल्स होने वाली हैं। लाइव फायर का मतलब ये होता है कि जब आमतौर पर आर्टिलरी गन्स का इस्तेमाल होता है इन एक्सरसाइजेस में, तो उनमें दागे जाने वाले गोले ब्लैंक शेल्स होते हैं, उनसे नुकसान नहीं होता है, केवल वो आवाज करते हैं, एक्चुअली में जाकर कहीं हिट नहीं कर सकते। लेकिन China ने कहा कि नहीं, हम लाइव फायर ड्रिल करेंगे, यानी कि अगर गलती से भी इस लाल रंग के जोन में कोई Taiwan का जहाज छोटा मोटा भी आ गया तो उसे ये गोले हिट कर सकते हैं and it can lead to war like situation. Of course Taiwan के जहाजों पर हमला होगा तो Taiwan भी कुछ ना कुछ तो रिटेलिएट करेगा। और आप इनकी लोकेशन देखिए स्ट्रेटेजिकली, ये Taiwan को चारों तरफ से घेरते हुए इस लाल रंग के जोन में, शेडेड एरिया में इन्होंने ये लाइव फायर ड्रिल्स स्टार्ट कर दी हैं और ये चल रही हैं, एज ऑफ राइट now चल रही हैं, 7 अगस्त तक चलती रहेंगी। अब China ने आखिरी बार जब इतनी बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइजेस करी थी तब उसे Taiwan स्ट्रेट क्राइसिस कहा गया था। तो ऐसा इतिहास में 3 बार हो चुका है। तीसरी बार जब हुआ था, आखिरी बार वो था 1996 में, तब बिल क्लिंटन राष्ट्रपति थे यूएस के और उन्होंने यूएस के जहाजों को भेज दिया था Taiwan स्ट्रेट्स में और उससे China थोड़ा पीछे हट गया था। लेकिन वो आज से 26 साल पुराना China था, उसके पास इतनी इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर नहीं थी। आज अगर यूएस अपने जहाज भेज भी दे तो ये बहुत डाउटफुल है कि China पीछे हटेगा। ये 96 का China नहीं है, ये 2022 का China है, काफी ताकतवर है।
तो अभी Taiwan स्ट्रेट क्राइसिस जैसा ही माहौल बन रहा है और अगर एक दो दिन में स्थिति शांत नहीं होती है so it could be the fourth Taiwan Strait crisis, क्योंकि Taiwan स्ट्रेट्स में ही ये सारे जहाज आमने सामने आएंगे और इससे 1962 की जो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुई थी कुछ उस प्रकार का सिनेरियो भी बन सकता है। 96 और 2022 में एक और बहुत बड़ा बदलाव यह है कि पिछली बार China की जो मिलिट्री एक्सरसाइजेस थी वो Taiwan के टेरिटोरियल वाटर से काफी दूर थी। तो Taiwan देश की जो बाउंड्री है, नॉटिकल बाउंड्री जिसको कह सकते हैं हम, समुद्र में बाउंड्री होती है, वो ये रेड वाली लाइन है जो मैंने बनाई है। पिछली बार इनकी एक्सरसाइजेस काफी दूर थी Taiwan से, इस बार तो रेड कलर के जो बॉक्सेस हैं आप देख सकते हैं कई जगह ये Taiwan की बाउंड्री के अंदर हैं। So this is a bigger provocation than 1996। इसके अलावा अब इनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं जिन्हें इन्होंने डिप्लॉय कर दिया है पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने, और पेलोसी तो वहां से 24 घंटे के अंदर अंदर रवाना हो गई, तुरंत उन्होंने कुछ मुलाकातें करी and she was off to South Korea, लेकिन उसके बाद से ये क्राइसिस लगातार एस्केलेट हो रहा है। अब China की तरफ से जो मिलिट्री एक्सरसाइजेस करी जा रही हैं इसमें इन्होंने कई प्रोजेक्टाइल्स, छोटे-छोटे रॉकेट्स लॉन्च करे हैं Taiwan स्ट्रेट्स में, और ये long range live ammunition firing हो रही है, काफी खतरनाक होती है। कोई भी जहाज इसके दायरे में आता है तो उसके पूरी तरह से डैमेज होने की संभावना रहती है, लोग मर सकते हैं इस फायरिंग के अंदर। तो ये काफी रिस्की सिचुएशन अभी हो चुकी है Taiwan स्ट्रेट्स में। दूसरी ओर जो दक्षिण पूर्व एशिया के देश हैं, आसियान कंट्रीज, उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी करके कहा है कि हम वन चाइना पॉलिसी को पूरी तरह से सपोर्ट करते हैं, यानी कि China के फेवर में इन्होंने स्टेटमेंट दिया है। यूनाइटेड स्टेट्स ने ऑफिशियली स्टेटमेंट दिया है कि हम वन चाइना पॉलिसी को अभी चेंज नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये न्यूज आ रही है यूएस की मीडिया में कि हो सकता है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन इस वन चाइना पॉलिसी को पलट दे, पीआरसी की जगह वो करे कि ROC is the one China that we recognise. क्या ये हो सकता है या नहीं, ये देखना होगा, आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर हमें पता चल जाएगा। अगर होगा तो एक या दो हफ्ते के अंदर ये चेंज हो जाएगा, लेकिन इसकी संभावना पर्सनली मुझे काफी कम लग रही है, पर कई न्यूज मीडिया आउटलेट्स कह रहे हैं कि ये बदलाव जल्द ही होने वाला है। अब इस पूरे घटनाक्रम का इकोनॉमिक इंपैक्ट क्या होगा, इसको लेकर मैं कल सुबह एक वीडियो लेकर आऊंगा, उसे भी जरूर देखिएगा कि जियोपॉलिटिक्स के अलावा इकोनॉमी पर इस पूरे क्राइसिस का क्या इंपैक्ट होगा। अब यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy पर देश के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं, आप उनसे पढ़ सकते हैं यूजिंग the Unacademy subscriptions. यहाँ पर जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेंगे उसमें महिपाल कोड इस्तेमाल करने पर आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। There are plus iconic combo subscriptions, GS optional, सबकी तैयारी करवाई जाती है। हमारे पास जो नोट्स हम आपको देते हैं वो हमने बहुत अच्छे से डेवलप किए हैं, they have mind maps etcetera. ये सब कुछ आपको नोट्स 2.0 में देखने को मिलेगा। ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शंस भी अलग से अवेलेबल हैं, सभी कोर्सेज 0% ईएमआई पर मिल जाएंगे। आपको ईएमआई या फिर प्रिपरेशन कैसे करनी है, कौन सा सब्सक्रिप्शन लेना है, बेस्ट डिस्काउंट कैसे मिलेगा, ये सभी जानकारी इस फोन नंबर पर मिलेगी। जो मेरे काउंसलर्स हैं वो आपको हेल्प करने के लिए यहाँ पर बैठे हैं। Just give a miss call on this number, वो आपको हेल्प कर देंगे। हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, इन्हें आप ज्वाइन कर सकते हैं। कल यानी कि 6 अगस्त को रोड टू लबासना नाम का एक फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है, तो हर रविवार को तो कॉम्बैट होता ही है। इस बार कॉम्बैट के अलावा हमने एक और टेस्ट रखा है रोड टू लबासना, यहां पर भी आप 100% स्कॉलरशिप्स जीत सकते हैं। Thank you so much, have a great day.